Hello friends, इस video में हम बात करने वाले हैं कि अगर ऐप का रिव्यू आप करते हैं तो ऐप का रिव्यू चैनल की Category क्या होगी, इसी के बारे में मैं आपको इस video में बताने वाला हूं। क्या होता है कि जब तक आप अपने YouTube channel की सही तरीके से Category Select नहीं कर लेते हैं तो YouTube को ये नहीं पता चल पाता कि आप किस तरह के वीडियो बनाते हैं, तो वो आपका वीडियो वायरल नहीं कर पाता है। तो आप अपने चैनल की Category सही तरीके से Select कर लीजिए तो YouTube को ये पता हो जाएगा कि आप किस तरह के वीडियो बनाते हैं, तो वो आपका वीडियो उस ऑडियंस तक भेजने लगेगा जिस ऑडियंस को उस वीडियो की जरूरत होती है। तो चलिए मैं आपको बता देता हूं कि ऐप रिव्यू करने के चैनल की Category क्या होगी। उससे पहले अपने भाई के चैनल Technical Ratnakar चैनल को subscribe कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो आपका ज़्यादा समय न लेते हुए हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं। आपको यहाँ मोबाइल की स्क्रीन पर देखना है। सबसे पहले यहाँ पर मैं वाईटी स्टूडियो ओपन कर देता हूँ। वाईटी स्टूडियो ओपन होने के बाद यहाँ नीचे आपको एक कंटेंट का ऑप्शन दिख रहा होगा, तो आपको कंटेंट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। कंटेंट के ऑप्शन पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके चैनल के सारे वीडियो यहाँ पर आ जाएंगे। तो यहाँ से कोई एक वीडियो आपको Select कर लेना है। ओके, जैसे मैं यही वाला वीडियो Select कर लेता हूँ। वीडियो Select करने के बाद ऊपर आपको एक पेंसिल का आइकन दिख रहा होगा, तो आपको पेंसिल के आइकन पर क्लिक कर देना है। थोड़ा सर्च होगा, उसके बाद ये इंटरफेस खुलेगा और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा सबसे नीचे, टैग Category शॉर्ट्स रिमिक्स, तो इसी पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा और यहाँ पर सबसे ऊपर आपको टैग का ऑप्शन दिख रहा होगा, सेकंड नंबर शॉर्ट्स रिमिक्स का आ रहा होगा और थर्ड नंबर Category का आ रहा होगा। तो आपको Category पर क्लिक कर देना है। Category पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो सभी चैनल की Category यहाँ पर आ जाएगी। तो आपका चैनल ऐप रिव्यू करने का चैनल है, तो इसकी Category क्या होगी। जैसे मान लीजिए कोई कॉमेडी से रिलेटेड वीडियो बनाता है तो उसकी डायरेक्ट यहाँ पर Category दी हुई है कॉमेडी। अगर एजुकेशन से बनाता है तो एजुकेशन दिया हुआ है, अगर वो गेमिंग से रिलेटेड YouTube channel बना है तो गेमिंग दिया हुआ है। लेकिन यहाँ ऐप रिव्यू करने की साफ साफ Category नहीं दी हुई है। जैसे मेरा चैनल टेक्निकल से रिलेटेड है, मतलब कि मैं YouTube की टिप्स देता हूं, तो मेरी Category क्या है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी। तो आपका चैनल ऐप रिव्यू से रिलेटेड है तो आपके वीडियो भी टेक्निकल से रिलेटेड होते हैं, तो आपको भी यहां पर Select कर लेना है साइंस एंड टेक्नोलॉजी। तो यही ऐप रिव्यू की Category सही है। ओके, तो इसी को आप Select कर दीजिएगा। उसके बाद थोड़ा बैक करेंगे और यहाँ सेव पर क्लिक कर देंगे तो आपके चैनल की Category Select हो जाएगी। और एक बात जरूर याद रखिएगा कि जो आपके पिछले वीडियो होंगे, जो अभी तक आपने अपलोड किए हैं, उनकी सभी वीडियो की Category आपको चेंज करनी पड़ेगी, मतलब कि चेंज करके आपको साइंस एंड टेक्नोलॉजी Select करना पड़ेगा। और जो अब आप अपलोड करेंगे आने वाले समय में, उनकी Category आपको Select नहीं करनी पड़ेगी, पहले से साइंस एंड टेक्नोलॉजी Select रहेगी, ठीक है ना। तो इसी तरह आप Select कर लीजिएगा। और एक बात और, मैंने एक वीडियो बनाया है जिसमें यह बताया है कि YouTube first payment kitni deta है, तो अगर आप इसके बारे में जानना चाहते हैं तो उस वीडियो का लिंक आई बटन पर मिल जाएगा और जो ये वीडियो दिख रहा है ना तो इस वीडियो को देख लीजिएगा। तो I hope कि वीडियो आपको समझ में आ गया होगा और वीडियो आपको अच्छा भी लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है ना तो अपने भाई की चैनल Technical Ratnakar चैनल को subscribe कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।